So hello students, how are you all, जय हिंद टू ऑल ऑफ you. आज डिस्कशन करने जा रहा हूँ उन स्टूडेंट्स के साथ जो कि बोर्ड एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं। आपके हो सकता है Pre-board एग्जामिनेशन फिनिश हो चुके हों या किसी के चल रहे हों या फिर किसी के होने वाले हों। तो मोस्टली ये बात रिगार्डिंग होने वाली है इसी के कि कैसे हम अपने Pre-board एग्जामिनेशन में आया जो स्कोर है उसे बूस्ट कर सकते हैं। अगर आपके Pre-board एग्जामिनेशन में अभी समय है तो आप अपनी प्रिपरेशन अच्छे से करें, जो जो स्ट्रेटजीज हैं उन्हें फॉलो करते रहें जो जो आपने ऑलरेडी बना रखी है। ये वीडियो मेनली होगा इस रिगार्डिंग कि कैसे करके हमारा जो भी स्कोर रहा हो Pre-board एग्जामिनेशन में उसको हम बूस्ट कर सकते हैं। मुझे औरों का नहीं पता, अपना एक पर्सनल एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। वो ये है, वो इसके पहले मैंने कभी बताया भी नहीं वैसे यूट्यूब में, लेकिन मैं भी बता रहा हूँ। मेरे जब बोर्ड एग्जामिनेशन से पहले Pre-board एग्जामिनेशन जो होते हैं उस एग्जामिनेशन में मार्क्स की बात करूँ लगभग 47% आई थी। जैसे मैथमेटिक्स में ही बात करूँ तो एग्जैक्टली मेरे 47 नंबर ही आए थे। अरे बड़ा शॉकिंग था मेरे लिए, मुझे लगा कि मुझे अपने से बड़ी एक्सपेक्टेशन थी, लेकिन जिस हिसाब से एग्जाम वगैरह हुआ था, पेपर मैंने दिया था, तो मुझे लगभग पता था कि ऐसा ही कुछ होगा, लेकिन इतना होगा इतना भी नहीं सोचा था। 100 में से बात कर रहा हूँ मैं, 80 में से बात नहीं कर रहा। 100 में से 47 मार्क्स मेरे आए थे। और मुझे याद है कि बहुत से स्टूडेंट कम से कम उस समय काफ़ी के बच्चे के कम नंबर आए थे, ये भी याद है मुझे मैथमेटिक्स में, लेकिन फिर भी 3-4 बच्चे ऐसे थे जिनके बड़े अच्छे ठीक ठाक नंबर आए थे। एक के 80 तक पहुंचे थे, इतना मुझे याद है, दूसरे के 64 तक पहुंचे थे, इतना मुझे याद है। लेकिन 47 बहुत कम स्कोर था, जितना मेरे से और लोग भी एक्सपेक्ट नहीं करते थे, टीचर्स भी एक्सपेक्ट नहीं करते थे, मैं खुद भी नहीं करता था। अब कैसे करके मैंने अपने मार्क्स को लगभग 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 नहीं एग्जैक्टली 93 तक मैं अपने मार्क्स को ले गया बोर्ड एग्जामिनेशन में। और वो 7 नंबर जो मेरे कटे, मुझे एग्जैक्टली पता है कहाँ कहाँ से वो 7 नंबर मेरे कटे हैं, क्योंकि मैंने बाद में जो होता है ना राइट टू इन्फॉर्मेशन, उसके द्वारा अपनी कॉपीज़ मंगाई थी घर में। उसकी मेरे पास जो ओरिजिनल मेरी कॉपी थी उसकी जेरोक्स मेरे पास मौजूद है, तो इसलिए मुझे पता है कि मेरे नंबर कहाँ पे कटे थे। आपको एक बात और बता दूं, मैं state board से पढ़ा हुआ स्टूडेंट हूं, यानी कि मैंने uttarakhand board, यानी उत्तराखंड जो स्टेट है उसका जो state board होता है उसके से मैंने एग्जाम दिया है। और शायद आप जानते होंगे कि state board थोड़ा सा कंपैरेटिवली उसकी जो कॉपी चेकिंग या जो उसकी मार्किंग स्कीम होती है वो थोड़ा सा इतनी लीनियंट नहीं होती, थोड़ा सा टफर रहती है कंपैरेटिवली। इसलिए state board के स्टूडेंट्स जो होते हैं उनको cbse या आईएससी के अकॉर्डिंग उनके अगर मार्क्स थोड़े से मतलब अगर 80-90 भी पहुंच रहे हैं तो एक अच्छा जेन्युइन स्कोर माना जाता है, मतलब मान लिया जाता है कि हाँ पढ़ा लिखा कुछ होगा ही तभी इतने मार्क्स आए हैं, क्योंकि वहाँ पे स्टेप मार्किंग ऐसी चीज़ों के नंबर नहीं मिलते। मैं खुद बता रहा हूँ, जब मेरी कॉपीज थी मैंने उनमें देखा, उनमें बहुत मतलब बारीक बारीक चेकिंग हुई है और मेरे 7 नंबर जो कटे हैं वो उन्हीं में से कटे। 3-4 नंबर तो खैर मेरी अपनी गलती के कारण, सिली मिस्टेक के कारण कटे, और बाकी 1-2 नंबर जो कटे हुए हैं वो इस कारण से है कि अगर एक बारी के लिए निगलेक्ट किया जा सकता था उस मिस्टेक को, ऐसा था, लेकिन नहीं, मार्किंग ऐसी ही होती है state board में, और वही उसी का रिजल्ट है कि मेरे इतने नंबर आए, 93, 100 नहीं आए पूरे के पूरे। ठीक है, तो एक तो ये बात हो गई। तो अब मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ कि इस दौरान यानी कि Pre-board में 47 आने के बाद बोर्ड में 93 आने में मैंने मैं क्या क्या मैंने अपने में चेंजेस वगैरह किए, क्या क्या मेरे से गलतियां Pre-board के दौरान हुई थी और उन गलतियों को मैंने कैसे करके बोर्ड में सुधारा। ये मैं बिल्कुल अपने आप को उस जमाने में ले जा रहा हूँ जब मैंने लिटरली 12th का बोर्ड एग्जामिनेशन दिया था। तो आप सुने, कोई भी बात आपको स्ट्राइक कर सकती है, कोई भी बात आपके लिए बहुत काम की हो सकती है। देखो, मुझे अभी भी सीन याद है कि जब ये Pre-board की कॉपी वगैरह बट रही थी ऐसे क्लास में, हाँ भाई हाँ भाई ले लो ले लो कॉपी ले लो अपनी, 47 मार्क्स मेरे आए थे। उसके बाद फिर मुझे सबसे पहले क्या लगा, मुझे सबसे पहले ये लगा कि यार मेरे मार्क्स का क्या है, मैं आपको बताता हूँ कि मैं कर क्या रहा, कर क्या रहा था Pre-board में। असल में मैं Pre-board में ना अपने तरीके से पढ़ रहा था, मतलब स्कूल में क्या चल रहा है और पेपर में क्या आने वाला है, इससे मुझे कोई खास फर्क नहीं था। मैं ये कर रहा था कि यार मैंने जैसे पहला चैप्टर या कोई भी चैप्टर मेरा अगर वीक है मैं उसको पढ़ने में लगा था, या मतलब कहूँ तो रैंडमली पढ़ रहा था, मतलब कोई स्ट्रक्चर वाइज मैंने नहीं बना रखा था, और उसी का नतीजा था मेरे 47 मार्क्स आए। अब मुझे समझ में आ गया कि क्योंकि ना क्या होता है कि Pre-board में जो टीचर्स होते हैं ना वो बिल्कुल भी आपके साथ लीनियंट नहीं होते, क्योंकि उन्हें पता है कि अभी हमने आपको थोड़े बहुत अगर नंबर कट रहे होते हैं वो सीधे काटते हैं Pre-board में, क्योंकि उन्हें पता है बोर्ड में भी ऐसा ही होने वाला है, तो वो एक बहुत अच्छा काम कर रहे होते हैं। अगर आपके स्कूल में ना, अगर आपके Pre-board एग्जामिनेशन में आपके नाइन सौ में से नब्बे नंबर आ रहे हैं ना, दो ही कारण हो सकते हैं। एक तो हो सकता है कि आप सच में बहुत ब्रिलियंट हो, या दूसरा हो सकता है कि फिर आपको पेपर ढंग का नहीं मिल पाया जो बोर्ड के लिए तैयार करता है आपको, क्योंकि जितना टफ टाइप का पेपर होगा, जितनी उसमें टफ मार्किंग होगी, उतना ही अच्छा आप प्रिपेयर कर पाते हो। इसीलिए अगर आपके Pre-board में मार्क्स कम आ रहे हैं ना, तो थोड़ा ये रखना कि अच्छी बात है कि अभी कम आ रहे हैं, क्योंकि ये कहीं दिखेंगे नहीं बाद में, बाद में बोर्ड के मार्क्स दिखेंगे। अभी आपको पता चल जा रहा है कि आप कितने गहरे पानी में हो, आपको कितना और प्रिपेयर करना, अभी सफिशिएंट टाइम हमारे पास मौजूद है। तो मैंने क्या किया, मुझे ये समझ में आया अपने Pre-board के जो मार्क्स मेरे आए उससे ये समझ में आया कि यार अब प्रिपरेशन को स्ट्रक्चर्ड वे में करना ही होगा और समय बहुत कम है। ये सिर्फ मैथ्स ही की नहीं, औरों में भी हुआ था मेरे साथ, फिजिक्स केमिस्ट्री वगैरह सभी में लगभग हुआ था मेरे साथ ऐसा, लेकिन मैथ्स में कुछ ज़्यादा ही कम आ गए थे, सौ में से सैंतालीस बहुत कम होता है। तो इस तरीके से अब मुझे समझ में आने लग गया कि यार कैसे करके क्या किया जाना चाहिए, स्ट्रक्चर्ड बनाना पड़ेगा पढ़ाई को। उसके लिए मैंने कुछ पॉइंट्स आपके यहाँ पर साथ साथ लिखे हैं ताकि आप इनको करें, क्योंकि जो जो मैंने उस समय फील किया उन पॉइंट्स को सोच समझ के सारे पॉइंट्स को मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है और इन पॉइंट्स से हम वन बाय वन चीज़ों को समझ सकते हैं। देखिए, सबसे पहला हमारे पास एक एक करके इन चीज़ों को हम समझ रहे हैं। इन 10 पॉइंट्स को हमें फॉलो करना है। पहले 5 पॉइंट में हमारे पास खुद के क्वेश्चन है कि क्या क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। मैं आपको एज अ सीनियर, मैं ऐसा नहीं है कि सिर्फ बोर्ड एग्जामिनेशन दे के आ रखा और अगले साल आपको बताने लग जा रहा है कि ये करो। मेरा खुद का टीचिंग एक्सपीरियंस है। अब मैं वो स्टूडेंट नहीं रहा, मतलब स्टूडेंट तो खैर रहता रहूँगा हमेशा ही, लेकिन अब मेरे पास एक टीचिंग एक्सपीरियंस भी है। मुझे पता है कि बोर्ड एग्जामिनेशन में क्वेश्चन कैसे बन रहा है, चाहे आप state board के स्टूडेंट हो या cbse को या आईएससी को, मुझे सबका एग्जामिनेशन के मैं देखता रहता हूँ। स्टेट कितने सारे स्टेट होते हैं, हर स्टेट के जो प्रीवियस पेपर होते हैं वो मैं देखता हूँ, हर स्टेट का जो सिलेबस होता है वो मैंने देखा हुआ, मुझे पता है कौन से स्टेट में पंजाब में क्या आ रहा, राजस्थान में क्या आ रहा, छत्तीसगढ़ में क्या आ रहा, झारखंड में क्या आ रहा, बिहार में क्या आ रहा, यूपी में क्या आ रहा, मुझे पता है। और मोर और लेस इनमें से जो एक कंक्लूजन निकला है वो मैं लास्ट में आपके साथ डिस्कस करता हूँ। अगर आप state board के स्टूडेंट हैं तो आपको क्या करना चाहिए, आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हो सकते हैं या इंग्लिश मीडियम के हो सकते हैं। ये सारी बातें जो मैं बता रहा हूँ ये कॉमन बातें हैं क्योंकि मेरा खुद का हिंदी मीडियम रहा है, ठीक है। अच्छा देखो, how to study each subject, सबसे पहला क्वेश्चन यही है। अभी आपको क्या करना है कि जैसे आपका Pre-board एग्जामिनेशन हो चुका है, अब आपके हो सकता है किसी एक में खराब मार्क्स आए हो या लगभग सभी में मार्क्स आपके गड़बड़ी हो, और आपको एक फ्रस्ट्रेशन आ रहा होगा कि कैसे मैं करूं यार तैयार, क्योंकि अब तो डेढ़ दो महीने का समय बचा हुआ, जब मैं अभी तक नहीं कर पाया पिछले सात आठ महीने में तो अब क्या खाक कर लूंगा मैं, ऐसा अंदर से फीलिंग्स आती है। और हो सकता है आपके कुछ ऐसे लोग भी आपको मिल जाएं जो इस तरह की बातें और कह के आपको थोड़ा सा और डिमोटिवेट कर दें। तो देखो थोड़े अमाउंट में डिमोटिवेशन ठीक है, क्योंकि वो आपको पुश करेगा, वो आपको ड्रिफ्ट करेगा आगे के लिए। अगर आपको थोड़ा सा एहसास हो पा रहा है कि यार कुछ तो करना पड़ेगा, अगर आपको थोड़ा बहुत डर लग रहा है तो ये बहुत ज़रूरी है, नेसेसरी है, ये डर, डर बहुत ज़रूरी है। इसीलिए जैसे हम रहते हैं, हमारे रहने के लिए एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर ज़रूरी होता है ना, वैसे ही अभी आपको आगे ड्रिफ्ट करने के लिए ये डर भी ज़रूरी है अगर आपको महसूस हो पा रहा है। बस एक काम ना हो, या तो आप बिल्कुल ही ना डर रहे हो तो डरने की बात है, या फिर आप एक्सेसिवली डर रहे हो तो ये भी डरने की बात है, ठीक है ना। मतलब इतना ज़्यादा फ्रस्ट्रेट ना हो जाओ या इतना ज़्यादा आप भयभीत ना हो जाओ कि आप आगे के लिए कदम ही ना उठा पाओ, या फिर आप ऐसा भी ना हो कि बिल्कुल आप चिल रहे हो, आपको पता ही ना चल रहा है कि आस पड़ोस क्या हो रहा है, मैं लुटिया डूबने को आ रही है, आपको यही ना पता हो। आपको अवेयर होना चाहिए और उसके अकॉर्डिंग आपको काम करना होगा। तो पहला है how to study each subject. सबसे पहले अपने सब्जेक्ट को प्रायोरिटाइज कर लेना पड़ेगा। आपने देखा अपने Pre-board से सीधे सीधे लिंक कर दो, आपके जिसमें Pre-board में सबसे कम मार्क्स आए हैं उसको सबसे ज़्यादा टाइम आपको देना है, जिसमें सबसे ठीक ठाक मार्क्स आए हैं उसको कम टाइम देना है। जो वैसे सब्जेक्ट होते हैं हिंदी, इंग्लिश, कंप्यूटर साइंस, जिस फिजिकल एजुकेशन, इस तरह के जो सब्जेक्ट्स हैं जिसमें आपको लगता है कि ठीक है यार इतने ज़्यादा मुझे मेहनत की जरूरत नहीं, उसको कंपेरेटिवली कम टाइम दो। अब ये नहीं कि यार मुझे तो इंग्लिश अच्छा लगता है, मुझे हिंदी अच्छा लगता है, मैं हिंदी पढ़ने में लगा हुआ, कविताएं पढ़ने में लगी हुई मैं, तो उससे काम नहीं चलेगा। आपको भी देखना है आपके लिए रिक्वायर्ड है क्या है, क्योंकि देखो मैं ऐसा नहीं बोल रहा कोई सब्जेक्ट अच्छा कोई सब्जेक्ट बुरा, लेकिन ये देखना है कि किसको ज़्यादा इनपुट की ज़रूरत है। अब मैथ्स को आप यार दो दिन पहले नहीं पढ़ सकते एग्जामिनेशन से, लेकिन हिंदी को पढ़ सकते हो, हिंदी को पढ़ सकते हो दो दिन पहले, सच में पढ़ सकते हो। मैंने भी ऐसे ही पढ़ा हुआ, अब क्या बताऊँ यार, झूठ क्या बोलना, बता रहा हूँ। अच्छा, how to cover all the topics. All the topics यानी कि हम बात कर रहे हैं किसी बुक के, तो उस बुक का ना, जैसे मैं आपको, आप देख रहे होंगे मैं वन शॉट करा रहा हूँ आपको आजकल फिजिक्स के, तो मैं कैसे पढ़ा रहा हूँ, मैं सबसे पहले एक इंडेक्स दे दे रहा हूँ जिसमें मैं आपको दे दे रहा हूँ कि ये दस टॉपिक्स हमें पढ़ने हैं। जैसे मैंने अभी आपके सामने पॉइंट रख दिया टैग फॉर्म में, इससे क्या होता है चीज़ें सिस्टमेटिक हो जाती हैं। आप पढ़ने लगे, आप पढ़ने में लगे, आपको पता ही नहीं आप कब तक पढ़ते रहोगे। आपको एटलीस्ट पता तो हो कि यार दस पॉइंट थे पढ़ने के लिए वेव ऑप्टिक्स में, मैंने पाँच कवर कर लिए, इसका मतलब पाँच बचे में, तो एक पता तो चलेगा कि करना क्या है, क्या कर रहे हो आप। इसीलिए सबसे पहले उन चीज़ों को टैग फॉर्म में अपने टॉपिक्स को लिख लो। आपकी जो भी बुक है उसमें लिखा रहता है, हेडिंग लिखी है ना, सारी हेडिंग को एक बुक में नोट कर लो। दस पंद्रह से ज़्यादा होती नहीं है किसी भी चैप्टर में टॉपिक्स, उनको एक एक करके करो। फिर इसमें बीच में आपको कोई ऐसा टॉपिक लेगा जो डिफिकल्ट होगा, फिर आप उसको थोड़ी देर के लिए स्किप कर दो, उसको यूट्यूब वीडियो सॉल्यूशन से देखो, या फिर अगर फिजिक्स और मैथमेटिक्स की बात है तो वो, वो तो मैं पढ़ा ही रहा हूँ यहाँ पर, तो उसके वन शॉट से क्लियर कर लो। इस तरीके की माइंडसेट लेकर चलो। इसलिए टैग फॉर्मेट में चीज़ों को जरूर लिखो, रैंडमली मत पढ़ो कि जहाँ से जो मिल रहा है वो पढ़ने लग गए, कि किसी ने बोला ये बुक पढ़ लो, ले वही वो बुक ले ली, किसी ने बोला वो पढ़ लो, वो ले ली, फिर आप देखोगे एक महीने बाद आपके पास बुक ही बुक होंगी और आता कुछ नहीं होगा, और फिर वो सारी बुक्स आपको आप पे हंसेंगी, आपको लगेगा कि मेरे पे हंस रही है सारी बुक्स, एक फ्रस्ट्रेशन आपको महसूस होगा। फिर आप लास्ट में पता नहीं करोगे, आप बोलोगे देखी जाएगी, आप सब कुछ साइड में रख दोगे।
इससे अच्छा क्या है, दस बुक पढ़ने से अच्छा एक बुक को दस बार पढ़ लो, कॉन्फिडेंस मिलता रहेगा हर बार, और आना उसी में बुक में से है, क्योंकि टॉपिक नहीं बदल रहे हर बुक के हिसाब से। वो बुक में अपने अपने तरीके से उन्होंने लिख रखा कि इसको ऐसे वैसे। आप एक स्टैंडर्ड बुक जो मैं आपको तब से बता रहा हूँ जैसे ऐसे करना है उसको फॉलो करो ना यार, ठीक है। अभी मैं फाइनली बताऊंगा, फाइनल पॉइंट प्लीज यार लास्ट तक रुकना, क्योंकि अभी मैं पहले पॉइंट खत्म करता हूँ, इसके बाद मैं बताऊंगा आपको कि आपको अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से कैसे हेल्प लेनी है। फिलहाल how to study short question. देखो शॉर्ट क्वेश्चन पढ़ने के लिए जैसे एक एक मार्कर क्वेश्चन हमारे उसमें आते हैं, एमसीक्यू क्वेश्चन आते हैं, कई बार हम इन्हें निग्लेक्ट कर देते हैं। कोई स्टूडेंट नेग्लेक्ट करता है, वो सोचते हैं कि बगल वाले से पूछ लेंगे, पहले का तीसरा चौथे का पांचवा ऐसे करके पूछ लेंगे। ऐसे कुछ नहीं होने वाला। आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में अच्छी खासी वो रहती है, आपका स्टाफ वहाँ पे नहीं रहता आपके स्कूल वगैरह का, और रहता भी होगा तो आपको चीटिंग थोड़ा करने देंगे यार। तो कुल मिला के बात यह है कि आपको जो कुछ करना है खुद ही करना होता है, और उसके लिए वन मार्कर क्वेश्चन का एक सिंपल सा सॉल्यूशन होता है कि आप लोग ना अगर चैप्टर को बहुत अच्छे से पढ़ लो तो वन मार्कर क्वेश्चन आपसे हमेशा हो जाएगा। वन मार्कर क्वेश्चन के लिए कोई स्पेशल ये नहीं है कि हम एक बुक पढ़ लें सारे वन मार्कर क्वेश्चन आ जाएंगे, ऐसा कभी हो ही नहीं सकता। आपने अगर चैप्टर को अच्छे से पढ़ा है ना, ऑटोमेटिकली आप वन मार्कर क्वेश्चन को कर दोगे, उसके लिए अलग से प्रिपरेशन नहीं करनी पड़ती, ठीक है। रिवाइज कैसे करोगे, how will you revise? Revise करने का यही तरीका है कि जैसे आपने जो चैप्टर पढ़ा, अभी इतना टाइम है कि एक चैप्टर पर हम दो दिन लगभग दे सकते हैं, तो अगर आपने एक चैप्टर आज पढ़ा, उस चैप्टर को कल भी दोबारा पढ़ो तो दो दिन में फिनिश हो रहा है, और इसी दो दिन के गैप में आपने उसको रिवाइज करना है। रिवीजन उस समय करो जब आप ना थोड़ा सा आपका कुछ खास पढ़ने का मन ना हो, जब फ्रेश माइंड से उठ रहे हो सुबह सुबह, तो उस समय रिवीजन मत करो, क्योंकि आपने ऑलरेडी उसको पूरा काम कर चुके हैं। रिवीजन का सिर्फ मतलब है कि आपको सब कुछ आता है, बस एक बार एट अ ग्लांस देखना है। और अगर अपनी एनर्जी को, जो आपकी वो फ्रेश वाली एनर्जी रहती है, उसको अगर आप इसमें यूटिलाइज करोगे तो बेकार रहेगा। सुबह उठकर या फिर जब आप फ्रेश रहते हो उस समय जो आप टॉपिक पढ़ोगे वो वो होना चाहिए जो बिल्कुल नया हो, ताकि वो अच्छे से आप उसे ग्रेस्प कर सको। तो ये चीज़ें उसमें होनी चाहिए। और रिवाइज प्लीज़ यार टाइम टू टाइम करते रहना, क्योंकि अब वो टाइम नहीं बचा कि हम एक्सपेरिमेंट करें कि हम अभी सब कुछ पढ़ लें फिर डेढ़ महीने बाद हम बोले कि अब चलो रिवाइज करते हैं। नहीं, क्योंकि बहुत से बच्चे ऐसे होंगे आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में, आप भी हो सकते हैं, जिन्होंने अभी तक बहुत कुछ पढ़ा लेकिन अब वो बुक उठा के देख रहे हैं, उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा। कारण यही है कि उन्होंने सिर्फ पढ़ते हुए चलते रहे आगे और इतने आगे पहुंच गए कि अब पीछे मुड़ के देख रहे तो सब कुछ नया हो चुका है वापस। क्योंकि पढ़ना ना पानी में लकीर खींचने के समान है, समझ रहे हो, जो आप अभी पढ़ रहे हो। पानी में जब हम लकीर खींचते हैं, जैसे जैसे हम आगे बढ़ते रहते हैं ना, लकीर भी मिटती रहती है। तो ठीक है, इसलिए आपको ध्यान रखते हुए चलना है, पत्थर पे लकीर खींचनी है जो मिटे ना, ठीक है। अच्छा, डोंट जज your past exam, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब अगर आप ना बार बार, अब ये दोनों एस्पेक्ट में सही है बात, दोनों एस्पेक्ट मतलब कहने का ये है कि कई बार स्टूडेंट के Pre-board में अच्छे मार्क्स आ गए, उसने पढ़ा तो कैसे वही क्वेश्चंस फंस गए या जो भी है, बहुत अच्छे मार्क्स आ गए, इसमें ओवर कॉन्फिडेंस में भी नहीं चले जाना, मतलब क्योंकि ये इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता। आप बाद में ये नहीं कहोगे यार बोर्ड में तो मेरे यार सैंतालीस आए लेकिन मेरे Pre-board में नब्बे आए थे, कौन सुनेगा आपकी? कोई सुनेगा भी नहीं सुनेगा, लेकिन आपको पता है वो कोई मैटर नहीं करता। और उसका उल्टा भी सही है कि यार आपके कम मार्क्स आ रहे हैं और आप बोल रहे कैसे आऊँगा यार, अभी कम आए मेरे Pre-board में, बोर्ड में मैं कैसे कर लूँगा। ये दोनों से ही कोई मैटर नहीं करता, ये सिर्फ आपको एनालाइज करवाने का एक तरीका है आपके एग्जामिनेशन का Pre-board. Pre-board का मतलब है कि यार एक बार ना अपने हिसाब से देख लो कि आप कितने गहरे पानी में, फिर अपने हिसाब से एक फ्रेश अपनी प्रिपरेशन को चालू करो नई strategy के साथ।
वो बताता है कि Pre-board में आपके मार्क्स कम आए, इसका मतलब आपकी strategy ठीक नहीं चल रही है, उस पर मॉडिफिकेशंस करो कुछ, ये बोलने की बात होती है। तो ये हमें जरूर ध्यान देना होगा, इसलिए जज नहीं करना अपने पास्ट एग्जाम से, ना ही ओवर कॉन्फिडेंस जाना है ना ही under confidence. Start group study, ये थोड़ा सेंसिटिव टॉपिक है इसलिए क्योंकि ग्रुप स्टडी अब डिपेंड करता है आपका किस तरह का ग्रुप है। अब ऐसा ग्रुप ना हो कि यार आप लोग बातों में ही लग गए आपस में। अब एक ऐसा हेल्दी एनवायरनमेंट अगर आपके ग्रुप में हो कि जहाँ पे आके जो फंस गया बस अब वो बाहर नहीं निकल सकता क्योंकि वहाँ पर इस तरह की बातें चलती रहती है। तो कई मैंने देखे में ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जिनके पाँच चार तीन चार जनों का, ज़्यादा से ज़्यादा बहुत बड़ा ग्रुप रखने की जरूरत नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा दो तीन तीन चार जनों का बहुत है। इतना ग्रुप आपका अगर हो जिसमें आपके ऐसे फ्रेंड्स हो जिनकी मेंटालिटी आपकी तरह मैच करती हो और जिनका अभी एक ही लक्ष्य हो कि यार एग्जामिनेशन में अच्छा कुछ करना है, जिनका ये नहीं कि यार बैठे हुए एक जना बगल में रील देख रहा है, अपने इंस्टाग्राम चला रहा है, एक कुछ अपना यूट्यूब वगैरह चला रहा है और उससे आपको डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो, ऐसे कभी नहीं पढ़ पाओगे। ऐसे में सिर्फ टाइम किल होगा, इससे बेहतर है मत ही पढ़ो ग्रुप स्टडी में। लेकिन अगर आपके पास एक ऐसा हेल्दी एनवायरनमेंट है, आपके दोस्त वगैरह ऐसे कुछ है जो डिस्कशन करना पसंद करते हैं टॉपिक में, जो इस तरह की इस तरह की बातें करते हैं जो पूरी की पूरी अभी इसी से रिलेटेड है, जो इधर उधर की बातें बिल्कुल करते नहीं, जिनके मोटे मोटे चश्मे लगे हुए हैं, अगर ऐसा वाला ग्रुप आपका है तो आप उसको फॉलो करो यार, ठीक है। अच्छा, तो ट्राई ऑनलाइन एग्जाम, ये एक बड़ा अच्छा चीज़ है आज की डेट में, क्योंकि हमारे पास बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स वगैरह होती हैं जिसमें हमें ऑनलाइन एग्जाम देने का मौका मिलता है, चाहे वो हिंदी मीडियम हो चाहे इंग्लिश मीडियम हो, आपको शायद पता भी नहीं होगा, ऐसी वेबसाइट्स हैं मौजूद। तो उसमें आप ना अपने को ऑनलाइन एग्जाम दे सकते हो कॉपी पेन लेके, लेकिन उसके लिए फिर एक एनवायरनमेंट बनाना कि तीन घंटे से पहले उठना नहीं है, पेपर पूरा कंप्लीट करके उठना है, इस तरह का भी अगर आप करते हो बेहतर है। अगर आप ऐसा कर रहे हो, आपने पूरा तीन घंटे का पेपर बना दिया, कर दिया फिजिक्स और मैथ्स का, मुझे आप भेज सकते हो, मैं उसको चेक वगैरह अपने हिसाब से करके आपको जो जो उसमें चीज़ें होंगी वो मैं इतना कर सकता हूँ आपके लिए। ब्रीदिंग एक्सरसाइज एंड मेडिटेशन ये जरूरी है, क्योंकि जब हम एग्जामिनेशन में भी पढ़ रहे हैं ना तो कई बार थोड़ा सा स्ट्रेस भी आएगा, क्योंकि यार मजाक नहीं है, सच में मजाक नहीं है। इलेवन ट्वेल्थ की पढ़ाई करना इतना मजाक नहीं है। भले ही बोलने के लिए हमें लगता है, किसी से पूछे भाई कितना पढ़े हो, वो कहेगा बारहवीं पास हूँ, तो एक बारी के लिए लगता है यार बारहवीं पास यार आजकल होता ही क्या है, बारहवीं से लोग तो B tech M tech P H D कर रहे हैं, बारहवीं से कहने की बात है वो, पढ़ाई पढ़ाई तो देखो उठा के बारहवीं की, बारहवीं के बाद तो पढ़ाई नहीं है खास कुछ भी, जो मेन है वो बारहवीं में ही है, और आपकी बुक्स अच्छा अच्छा साइज है उनका। और इस बीच में बच्चा कभी कभी स्ट्रेस में भी आ जाता है, क्योंकि उसको पता है Pre-board में मेरा परफॉर्मेंस कैसा हुआ कैसा नहीं हुआ, फ्यूचर के लिए कुछ ज़्यादा ही सोचने लग जाता है, करियर के बारे में ज़्यादा ही सोचने लग जाता है, उसके हो सकता है एक्सपेक्टेशन पीछे से बहुत ज़्यादा हो, उसके घर से, उसके टीचर से, या फिर उसने कुछ ना पढ़ा उसको पास होने के दिक्कत हो, तो बहुत स्ट्रेस ऑलरेडी मौजूद है। अब ऐसे स्ट्रेस में अगर हम बार बार निगेटिव निगेटिव होते रहेंगे तो फिर काम नहीं चल पाएगा, क्योंकि इससे आपकी परफॉर्मेंस पे निगेटिव असर पड़ेगा। तो क्या करोगे, इसलिए जो मैंने बताया पहले के ऊपर के पॉइंट, इनको लिटरली फॉलो करते हुए आराम आराम से चलो। एक ही दिन में सब कुछ नहीं हो जाएगा, लेकिन एक दिन हो जाएगा अगर आप इन चीज़ों को करते हुए चलोगे तो। इसलिए थोड़ा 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 करते हुए रोज रोज चलो, और आप देखोगे कि एक सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ आपको एक पॉजिटिव फीडबैक आपको मिल रहा है आपकी तरफ से। ये चीज़ है। इस बीच में कभी आपको लगे कुछ ऐसा तो आप डीप ब्रीथ कर सकते हो। डीप ब्रीथ मतलब गहरी सांस इस तरीके से आप लोगे तो आप देखोगे कि यार हाँ कुछ ना कुछ रिलैक्सेशन हो रहा है। जब आपको कभी ऐसा हाइपर टेंशन टाइप का अगर आपको हो रहा हो, उस समय की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो डीप ब्रीथ करो, हो सके तो मेडिटेशन करो। मेडिटेशन मतलब कुछ मत करो, आंखें बंद करके बैठ जाओ बस थोड़े देर के लिए, पाँच मिनट दस मिनट के लिए थोड़ी देर के लिए बैठ जाओ, क्योंकि बहुत ऐसा कुछ नहीं है कि बहुत कुछ होने वाला है। एग्जामिनेशन ये एक अच्छी बात है कि आप एग्जामिनेशन के लिए, अपने एग्जामिनेशन के लिए जो ये है इसके लिए सीरियस हो, अच्छी बात है, लेकिन ऐसा नहीं है ना कि यार इसके चक्कर में अपनी हेल्थ वगैरह बिगाड़ते हैं, वो नहीं है चीज़। बस थोड़ा सा पॉजिटिव तरीके से चीज़ों को करते हुए चलो, क्योंकि आप स्टूडेंट हो, आपसे यही एक्सपेक्ट अभी किया जा सकता है, तो उसके साथ थोड़ा जस्टिस करो जो आपकी क्लास है। और जो ये मैंने पॉइंट्स बताए नौ के नौ, इन नौ के नौ पॉइंट्स को अगर आप फॉलो कर रहे हो तो आपने दसवां पॉइंट फॉलो किया, इसका मतलब ये निकल के आएगा। ये स्टूडेंट्स मैंने कुछ बातें बताई, अब मैं इन सब बातों को समराइज़ करना चाहता हूँ, क्योंकि मेरे पास जो अभी तक क्वेरीज आई हैं उनमें काफ़ी स्टूडेंट्स cbse बोर्ड के हैं, लेकिन काफ़ी अमाउंट ऑफ स्टूडेंट्स मेरे पास state board के हैं, अलग अलग state board के स्टूडेंट हैं, उनमें से कुछ हिंदी मीडियम के भी हैं। मैं आपको सलाह देना चाहता हूँ, देखो चाहे आप कोई भी बोर्ड के हो, मेरी सलाह प्लीज़ मान लेना अगर मान सकते हो, मानोगे सुनो फिर, पिछले दस साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो ऑथेंटिक पेपर हो, मैं सैंपल पेपर की बात नहीं कर रहा, जो ऑथेंटिकली आए हुए हों एग्जामिनेशन में आपके पिछले लास्ट टेन ईयर्स के, यानी दस पेपर कर लो। दस नहीं कर सकते तो प्लीज़ पाँच कर लो, पाँच करके रहो किसी भी हालत में। मैं दस इसलिए, अब जब आप करोगे ना दस, आपको अपने आप समझ में आ जाएगा कि ये क्वेश्चन तो यार छत्तीस बार पूछा हुआ इन्होंने, इस बार भी आएगा। आप सीधे प्रेडिक्शन करोगे, मुंह पे प्रेडिक्शन करोगे, आप लिख के दोगे किताब में कि भाई ये क्वेश्चन आएगा इस बार, आएगा वो क्वेश्चन पक्का हंड्रेड परसेंट। जब आप देखोगे ना दस क्वेश्चन पेपर अपने जो भी आपका बोर्ड है, आप देखना आपको इतने क्वेश्चन ऐसे दिखेंगे जो इस बार भी आ रहा है, हर एक एक साल छोड़ छोड़ के आ रहा है। क्योंकि खुद सोचो जितना सिलेबस है ना वो फिक्स रहता है, सिलेबस बार बार नहीं बदलता, पैटर्न बदल सकता है बार बार क्वेश्चन पूछने के, लेकिन सिलेबस फिक्स है। उसमें से जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा वो इंपॉर्टेंट अगर आज लग रहा है टीचर को तो क्या अगले साल नहीं लगेगा? अगले साल भी वही इंपॉर्टेंट लगता है। अब मेरे से वेव ऑप्टिक्स पूछोगे, वेव ऑप्टिक्स पढ़ रहे हैं, क्या इंपॉर्टेंट? सर मुझे ना इंटेंसिटी इंपॉर्टेंट लगता है, इंटरफेरेंस, उसमें Young's double slit experiment important है, ये जो कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट है, हाइगेंस प्रिंसिपल इंपॉर्टेंट है, रिफ्लेक्शन को प्रूव करना, रिफ्लेक्शन को प्रूव करना इंपॉर्टेंट, ये इंपॉर्टेंट है ना, ये मुझे आज भी लग रहा है, आप मुझसे दस साल बाद पूछ रहे हैं तब भी मुझे यही इंपॉर्टेंट लगेगा, क्योंकि चैप्टर में है ही इंपॉर्टेंट, और यही इंपॉर्टेंट है इसीलिए यही एग्जामिनेशन में आता है, तो आप क्यों छोड़ रहे हो उसे फिर? इसलिए मत करो। इसलिए सबसे अच्छा तरीका वन शॉट सीरीज जो मैं ला रहा हूँ, वन शॉट देखो, भले ही दो घंटे का हो जाए वन शॉट, लेकिन पूरा चैप्टर कंप्लीट हो रहा है। वन शॉट को कवर करो आराम से, उससे एक आपको ना बेसिक आइडिया लग जाएगा चैप्टर में है क्या क्या, चाहे आपको कुछ आता भी ना हो, एक आइडिया तो लग जाएगा एट अ ग्लांस की यार अच्छा अच्छा ऐसा कुछ हो रहा है। उसके बाद फिर प्रीवियस ईयर में जाओ, फिर आप देखोगे यही क्वेश्चन जो उसमें बता रखा है वो क्वेश्चन यहाँ डायरेक्ट पूछ लिया गया, इससे आपका एनालिसिस हो पाएगा। इस तरह के एनालिसिस करने पड़ेंगे आपको, कोई कराने नहीं आएगा यार, आपको खुद करने पड़ेंगे, ठीक है। कोई भी आपको ना पास कराएगा, ना टॉप कराएगा, ना फेल कराएगा, जो कराओगे आप ही खुद अपने आप के लिए कराओगे। अब देख लो कि आप क्या चाहते हो। आप क्या देखो, मुझे स्टूडेंट्स कई बार बोलते हैं, मैसेज करते हैं, मैं आपको नंबर देता हूँ nine five two zero three eight seven double zero nine.
मेरा व्हाट्सएप नंबर है, मेरे से क्वेरीज वगैरह पूछ सकते हो व्हाट्सएप में, जो कि कई स्टूडेंट्स मेरे से पूछ रहे हैं। मैं आपको व्हाट्सएप ग्रुप पे भी ज्वाइन कर लूँगा, जहाँ पे मैं अपडेट्स वगैरह देते रहता हूँ, नोट्स और वीडियो वगैरह देते रहता हूँ। लेकिन यार मैं एक बात बोलना चाहता हूँ, देखो कोई भी, या मैं जब आपको नंबर दे रहा हूँ तो मैं ये नहीं कहना चाह रहा कि मुझे प्लीज़ कॉल मत करना, शुरुआत में मैं क्लास में रहता हूँ, व्हाट्सएप करना। अच्छा, तो मैं ये कहना चाह रहा था कि जैसे मैं ही हूँ ना, आप मेरे से जब एक्सपेक्ट करो, मुझे पसंद आएगा तब जब कोई स्टूडेंट ये पूछना चाह रहा हो कि सर नहीं ना ये कैसे कैसे करेगा, मतलब वो एक गाइडेंस चाह रहा हो। अब आप ये मत सोचो कि मैं कोई वो हूँ कि मैं बोलूँ तथास्तु बेटे और आपका सब कुछ हो जाए, नहीं हो पाएगा ना, ऐसा तो कभी भी नहीं हो पाएगा। ये वो थोड़ा ना चल रहा है यहाँ पे कि हम कुछ भी यहाँ से मैं बोलूँ और आपको सब कुछ आ जाए, ऐसा होता तो सब कुछ आ जाता, लेकिन ऐसा होना भी नहीं चाहिए, ठीक है, करना क्योंकि अल्टीमेटली आपको। लेकिन मैं ये नंबर वगैरह इसलिए देता हूँ, अपना गाइडेंस इसलिए दे रहा हूँ आपको वीडियो के माध्यम से, क्योंकि कई स्टूडेंट रहते हैं उनमें है पोटेंशियल, वो पढ़ भी सकते हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या आ रही है कि उन्हें ना समझ नहीं आ रहा कहाँ से पढ़ना है, उन्हें गाइडेंस नहीं मिल पा रहा, उनके बड़े भाई बहन या ऐसा कुछ उनके साथ है नहीं अवेलेबल, उनको किसी से प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिल पा रहा, वो कंफ्यूज्ड है, उनके लिए मैं हूँ। तो आई होप आप इस चीज़ का फ़ायदा उठाएंगे जो मैंने बताया। ये पॉइंट्स जो मैंने बताया इसे सिर्फ एक वीडियो के तौर पर मत लेना कि देख लिया चलो अब नेक्स्ट देखते हैं कैसे करेंगे। वीडियो देख देख के, strategy देख देख के कुछ नहीं होने वाला, strategy से कुछ नहीं होता, युद्ध लड़ना ही पड़ता है, रणनीति से कुछ नहीं होता, रण में जाना ही पड़ता है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स होपफुली आपको ये सारी बातें समझ में आई होंगी और आप मेरे से प्लीज़ प्रॉमिस कीजिए नीचे कमेंट सेक्शन में कि आप इन बातों को लिटरली फॉलो करेंगे और डे बाय डे मुझे अपना परफॉर्मेंस बताएंगे। व्हाट्सएप पे मेरे साथ कनेक्ट भी हो सकते हैं वहाँ पे, ताकि मैं आपको पर्सनली कुछ चीज़ें जो मुझे लगे आपके रिगार्डिंग जैसे जैसा होगा उस अकॉर्डिंग हम आपस में कनेक्ट कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। वीडियो को प्लीज़ ज़रूर लाइक करें, कमेंट आप वीडियो को ज़रूर करें और शेयर हो सके तो ज़रूर करें उन स्टूडेंट्स के साथ जिनको इस तरह की तकलीफें हो रही हो। और मेरे लिए भी मोटिवेशन का एक सोर्स यही रहता है कि अगर आप लोग अपने कमेंट्स करते हैं, आपकी क्वेरीज आती हैं, आप बताते हैं कि सर हमने ऐसा किया था और हमें अच्छा लगा, क्योंकि असली मज़ा तब आता है ना जब लास्ट एग्जाम वगैरह आपके हो जाते हैं, फिनिश रिजल्ट वगैरह आ जाता है, तब आप बताते हो। मुझे बहुत ऐसे कमेंट आते हैं, आप भी कभी देखना यूट्यूब वगैरह में वीडियोस देखोगे नीचे कमेंट दिखेंगे जिसमें बच्चे कहते हैं कि सर यार हाँ, तीन तीन चार चार पाँच पाँच साल पुराने बच्चों के कमेंट भी आते हैं आज भी कि सर हमने उस समय पढ़ा था, हमारा ये ये परफॉर्मेंस था, हमने ऐसे ऐसे उसको सुधारा आपकी हेल्प से ऐसा, तो अच्छा लगता है। बस इतना ही हो, हो सकता है, ये अच्छा लगने के लिए इतना कुछ बोला जाता है यहाँ से। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then good bye, see you, take care, जय हिंद, बाय बाय।